नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल। कैसे हैं प्रभु? या मैं यूं कहूं राम राम भाई सारे ने, हरियाणा वालों कैसे हो प्रभु लोग। सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाई, Haryana Steelers पहली बार प्लेऑफ में कोई मैच जीती है और एक नहीं दो मैच जीती और पहुंच गई फाइनल में। पहला फाइनल हमेशा याद रहना चाहिए, तो उसके लिए आपको मुबारक। और ये दूसरी ऐसी टीम बनी है जो Eliminator से फाइनल में पहुंची है। पहली टीम कौन सी थी जो सीधा सेमीफाइनल या क्वालिफायर नहीं खेली, जो Eliminator जीत के फाइनल पहुंची? पहली टीम कौन सी थी? ये आज का सवाल है, कमेंट्स में बताइएगा। और स्वागत आप सबका सुनील के सूत्र में। Haryana Steelers, देसा मा देश हरियाणा, जित दूध दही का खाना ते नाल कबड्डी का घराना। भारत में पिछले 10, 15, 20 साल से सबसे ज्यादा कबड्डी प्लेयर अगर किसी स्टेट से आए हैं तो वो हरियाणा है। और सिर्फ कबड्डी क्यों, रेसलर बहुत सारे मैक्सिमम हरियाणा से आ रहे हैं, मुक्केबाज हरियाणा से आ रहे हैं, और कौन सा ऐसा खेल नहीं है जो, जिसके खिलाड़ी हरियाणा से ना आए हों। ये प्रदेश खास है, इसकी टीम भी खास है। पहली बार आप फाइनल में पहुंचे हैं, कैसा रहा आपका सीजन? क्या चीजें अच्छी हुई जो आप याद रखना चाहेंगे? कौन सी चीजें ऐसी हैं जिन पर आप सुधार करना चाहेंगे? अपनी छोटी मोटी समझ के साथ मैं उसे एनालाइज करने की ट्राई करता हूं। तो सबसे पहली बात, वो स्टेट जहां से मैक्सिमम कबड्डी प्लेयर आते हैं, कोई ऐसी टीम नहीं प्रो कबड्डी में जिसके अंदर हरियाणा के प्लेयर ना हो। तो कबड्डी का गढ़ है, कबड्डी का हरियाणा, का, का, कबड्डी का घराना है ये। नंबर दो, टीम पहली बार फाइनल पहुंची है, ये अच्छी बात है। नंबर तीन, जैसा मैंने बताया कि पहली बार आप प्लेऑफ में मैचेस जीते हैं। इससे पहले भी हरियाणा दो बार प्लेऑफ में गए थे पर कभी मैच नहीं जीत पाए। और आपने जिन टीम्स को हराया है वो तगड़ी टीम्स थी। गुजरात जायंट्स दो बार की फाइनलिस्ट, सामने कोच राम मेहर सिंह थे। नंबर दो, आपने जेपीपी को हराया, डिफेंडिंग चैंपियंस को हराया, अर्जुन, सुनील, अंकुश और संजीव बालियान साहब की टीम को आपने हराया, तो वो वेरी वेल डन वाली बात है। तीसरी बात जो सवाल आप लोगों के लिए है कि Eliminator जीतकर फाइनल खेलने वाली ये दूसरी टीम बनी है, पहली टीम कौन सी थी नीचे बताइए। चौथी बात जो मैंने देखी है कि इस टीम के पास प्लेऑफ में खेलने का अनुभव नहीं था, ना टीम के पास था ना खिलाड़ियों के पास था। आप गौर कीजिए, विनय इससे पहले प्लेऑफ का सिर्फ एक मैच खेले हैं, प्रपंजन इससे पहले प्लेऑफ के सिर्फ तीन मैच खेले हैं, शिवम का सीजन ही पहला है, उन्होंने कोई प्लेऑफ का मैच खेला ही नहीं था, सिद्धार्थ देसाई ने भी इससे पहले कोई लंबे चौड़े प्लेऑफ के मैच नहीं खेले। डिफेंस मोहित जयदीप, मोहित राहुल कभी प्लेऑफ नहीं खेले। तो इन खिलाड़ियों के पास प्लेऑफ खेलने का तजुर्बा तकरीबन जीरो था, था ही नहीं, ये बड़ी बात है। तजुर्बा था तो सिर्फ कोच के पास था। Manpreet as a player playoff खेले हैं, पटना के साथ ट्रॉफी जीते हैं एज अ कैप्टन, और दो बार एज अ कोच वो गुजरात को प्लेऑफ में और सीधा फाइनल में लेकर गए हैं।
पांचवी, मैं कोच की ही बात करूंगा, मनप्रीत सिंह की। तीसरा उनका फाइनल था एज अ कोच गुजरात के साथ सीजन पांच और सीजन छह में आप गए। पहली बार आपकी भिड़ंत पटना से हुई, दूसरी बार आपकी भिड़ंत बेंगलुरु बुल से हुई। दोनों मैचेस आपके पक्ष में नहीं रहे, लेकिन तीन फाइनल खेलने वाले कितने कोच हैं ये मैं आपसे सवाल नहीं पूछूंगा, इसका जवाब ही मैं दे देता हूं। रवि शेट्टी पहले कोच थे, पहले कोच फिर असिस्टेंट कोच you Mumba के साथ पहले तीनों तीनों सीजन you Mumba final में गई थी। बीसी रमेश चार फाइनल खेले हैं बेंगलुरु बुल्स के साथ, बंगाल वॉरियर्स के साथ और दो पुनेरी पल्टन के साथ। राम मेहर सिंह साहब एज अ चीफ कोच दो फाइनल खेले हैं, सीजन पांच पटना पायरेट्स और उसके बाद सीजन आठ भी पटना पायरेट्स। सीजन तीन और सीजन चार में राम मेहर सिंह जी चीफ कोच नहीं थे, वो स्ट्रेटेजिस्ट थे, टीम के थिंक टैंक का हिस्सा थे, तो उनको भी मान लीजिए आप। और चौथे कोच बने हैं मनप्रीत सिंह, जो तीन फाइनल खेले हैं। ये छोटी उपलब्धि नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है, ये गर्व की बात है। ठीक है जी, अगली बात क्या है, टीम के लिए अच्छा क्या रहा, टीम के लिए क्या अच्छा नहीं रहा। पहले बात करता हूं टीम की सबसे बड़ी मजबूती की। मजबूती क्या? डिफेंस। और ये मनप्रीत सिंह की फिलॉसफी है। सीजन पांच और सीजन छह में जब हम लोग वेन्यूज में हुआ करते थे तो कोचिज से ज्यादा बात करने का मौका मिलता था। मनप्रीत पाजी के साथ वैसे भी फोन पे लंबी लंबी मेरी बातें हुई हैं, बहुत सारे कोचिज के साथ हुई हैं, कोई ऐसे कोच नहीं जिनके साथ बात करने का मुझे सौभाग्य ना मिला हो। तो मनप्रीत की फिलॉसफी हमेशा ये रहती है कि डिफेंस आपको आगे लेके जाता है। रेडर यंग रखो, अच्छे रखो, लेकिन डिफेंस मजबूत हो। अब सीजन पांच और सीजन छह की आप गुजरात याद कर लीजिए, फजल अबूजार की जोड़ी थी कॉर्नर्स पे, बाद में सुनील प्रवेश की लेजेंडरी कवर्स की जोड़ी उन्होंने दी है। यहां जैदीपुर मोहित राकेश कुमार के टाइम पे आए थे, मनप्रीत ने उनको निखारा है। मोहित कलेर और राहुल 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 सेठपाल को उन्होंने शानदार कॉर्नर्स के तौर पे हमें गिफ्ट दिया है। तो मनप्रीत की फिलॉसफी हमेशा यह है कि डिफेंस आपको आगे लेके जाएगा और इसमें कोई गलती भी नहीं है। टीम ने पूरे सीजन में किए 329, तीन सौ उनतीस टैकल पॉइंट, रैंक दूसरा, ओवरऑल रैंक दूसरा, वेल डन। सुपर टैकल आपने कितने किए? वो आपने किए तैंतीस, थर्टी थ्री, रैंक पहला। पुनेरी पल्टन सुपर टैकल के मामले में बहुत नीचे है, जो फाइनल जीती। Haryana Steelers फाइनल हारी है, लेकिन सुपर टैकल आपने ज्यादा किए हैं, यानी कम डिफेंस में भी आपकी टीम बेहतर करती है। ओवरऑल जितने आपने टैकल किए उसमें सफल कितने रहे? साढ़े तैंतालीस प्रतिशत, रैंक चौथा। यानी कि अगर आपने सौ टैकल किए हैं तो तैंतालीस चवालीस टैकल आपके कामयाब रहे हैं, ये बड़ी उपलब्धि है। एवरेज टैकल पॉइंट प्रति मैच आपको कितने मिले? तकरीबन तेरह सवा तेरह, रैंक तीसरा।
यानी डिफेंस के जितने भी आंकड़े हैं वो सारे के सारे आपके पक्ष में आते हैं, इसीलिए टीम इतनी आगे गई है। और डिफेंडर्स में किसने सबसे बेहतरीन प्रदर्शन किया? Rahul Sethpal, right corner, U Mumba से आए, यहां आए, तिहत्तर, सेवेंटी थ्री टैकल पॉइंट वो ले गए हैं, तकरीबन प्लेटिनम जुबली के पास। कितने? सात हाई फाइव उन्होंने लगाए हैं। तो ये एक नए सुपरस्टार डिफेंडर हम मान सकते हैं जो प्रो कबड्डी को मिले हैं। राहुल पहले यू मुंबा में भी खेलते थे, कभी राहुल कभी रिंकू। यहां आप लगातार पूरा सीजन खेले हैं और उन्होंने अपनी काबिलियत बता दी है। उसके बाद मोहित नांदल, टीम के राइट कवर और टीम के को कैप्टन। बाय the way, ये भी एक टीम की खासियत है कि सीजन से पहले इन्होंने मोहित और जयदीप दोनों को कैप्टन अनाउंस किया था। तो मोहित नांदल सेवेंटी, सत्तर पॉइंट आपने लिए, छह हाई फाइव लगाए। जयदीप दहिया आपके साथी अड़सठ, सिक्सटी एट टैकल पॉइंट लिए, छह हाई फाइव आपने भी लगाए। बस दिक्कत ये हो गई कि ये मोजय की जो जोड़ी है, मोहित जयदीप की जोड़ी फाइनल में नहीं चली। फाइनल में दोनों को मिला के शायद एक भी पॉइंट नहीं मिला। अगर ये जोड़ी फाइनल में चलती तो फाइनल का नतीजा कुछ और हो सकता था। बट आप दोनों का सीजन पूरे का पूरा मोहित जयदीप बेहतरीन रहा है, राहुल सेठपाल का शानदार रहा है। और फिर आपके लेफ्ट कॉर्नर आते हैं मोहित कलेर, उनका पहला सीजन है, तकरीबन हाफ सेंचुरी वो भी मार गए, सैंतालीस, सैंतालीस पॉइंट लिए, जिसमें से चार पॉइंट उनके फाइनल में थे। फाइनल में ये अच्छा खेले थे, आ, दो हाई फाइव आपने लगाए। फिर बारी आती है टीम के ऑलराउंडर की, आशीष नरवाल की। मुझे ऑलराउंडर्स बड़े पसंद हैं जो एक एक दो दो पॉइंट रेड में लेते हैं, जो एक एक दो दो पॉइंट डिफेंस में लेते हैं, और 25 टैकल पॉइंट आशीष भी लेकर गए हैं। वो जो सरप्राइज अटैक अचानक से करते हैं, लेफ्ट इन से निकल के, राइट इन से निकल के, डबल थाइस पे, डबल एंकल पे, ऐसे खिलाड़ी बड़े कीमती होते हैं कबड्डी में। तो ओवरऑल टीम का डिफेंस शानदार खेला, टीम के चारों डिफेंडर शानदार खेले, आशीष ने एज एन ऑलराउंडर भी डिफेंस में योगदान दिया। दिक्कत कहां आई? दिक्कत उतनी ज्यादा नहीं आई अगर इंडिविजुअल परफॉर्मेंस देखें, मैं रेडिंग की बात कर रहा हूं, लेकिन ओवरऑल स्टैट्स बताते हैं कि टीम को डिफेंस में रही है प्रॉब्लम, टीम को रेडिंग में रही है प्रॉब्लम। इन आंकड़ों पे जरा गौर फरमाइए। सफल रेड आपने की है 378, रैंक पांचवां, ठीक ठाक है। लेकिन रोचक बात पता क्या है? सफल रेड करने में नंबर एक टीम कौन है? पटना पायरेट्स, जो टॉप चार में भी नहीं थी। यह प्रभु की माया है। अब आते हैं रेड पॉइंट्स पे। हरियाणा ने लिए हैं चार सौ बानवे, four ninety two total raid points, rank है उनका तीसरा। यह बड़ी अच्छी बात है। फिर आप सोचेंगे कि रेडिंग में खराब क्या हुआ। हरियाणा ने टोटल लिए चार सौ बानवे रेड पॉइंट, रैंक है तीसरा। नंबर दो रैंक किसका है? पटना पायरेट्स का, जो हरियाणा से नीचे है। नंबर एक रैंक किसका है?
बंगाल वॉरियर्स का, जो टॉप छह में भी नहीं है। तो इस कहानी से सीख क्या मिलती है हमें कि अकेले रेडर आपको ऊपर नहीं ले जा सकते। अब बंगाल वॉरियर्स रैंक वन है, आप टॉप छह में भी नहीं हैं। पटना पायरेट्स रैंक दो है, आप फाइनल में नहीं जा पाए, सेमीफाइनल में आप हारे पुनेरी पलटन से, एक तरफा हारे थे। अगली बात पे आइए, एवरेज रेड पॉइंट 19.6, रैंक है आपका आठवां। तो आप कहेंगे ये तो गड़बड़ हो गई, लेकिन पुनेरी पलटन का रैंक है एवरेज रेड पॉइंट्स में नौवां, जो आपसे भी नीचे है, जो बने चैंपियन। तो कहानी से सीख क्या मिलती है कि डिफेंस भी उतना ही महत्वपूर्ण है। कई बार डिफेंस थोड़ा ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है रेडिंग से। ये आठवीं और नौवें एवरेज रेड पॉइंट्स वाली टीमें फाइनल खेल रही हैं प्रभु, ये विचित्र बात है। आगे आइए, सुपर रेड्स आपने कितनी की? सोलह, रैंक आपका तीसरा। आप कहेंगे ये तो बड़ी अच्छी बात है, पर पहला रैंक पता है किसका है सुपर रेड्स में? गुजरात का, जिनको आपने ही Eliminator में हराया था हरियाणा ने। दूसरा रैंक है बेंगलुरु बुल्स का सुपर रेड करने में, जो टॉप छह में भी नहीं है। यानी कि अकेली सुपर रेड से आप आगे जाएं इस बात की कोई गारंटी नहीं है। आगे चलिए, डुओ डाई रेड्स पॉइंट्स आपके कितने हैं? तिहत्तर, रैंक है आपका छठा, यानी कि मीडियम दर्जे का। पहला रैंक पता है किसका है डुओ डाई रेड्स में? पुनेरी पलटन का। यानी कि मुश्किल हालातों पे अगर आप रेड पॉइंट लेके आते हैं तो आगे जा सकते हैं। और कई बार परिस्थितियां ऐसी बन जाती हैं कि आपको डुओ डाई रेड पे खेलना पड़ता है। जिस दिन डिफेंस ना चले या दूसरी टीम मैच को स्लो कर रही हो तो आप डुओ डाई रेड पे खेलते हैं। लेकिन डुओ डाई रेड में पॉइंट लाते हैं क्या? पुनेरी पलटन लाती है, हरियाणा थोड़े से कम लाती है। चलिए आगे चलते हैं। ऑल आउट आपने किए कितने विरोधियों को? आपने किए इकतीस, थर्टी वन, रैंक है आपका सातवां, यानी कि मीडियम प्रदर्शन रहा। सबसे ज्यादा ऑल आउट किसने दिए विरोधियों को? नंबर वन पुनेरी पलटन, यानी कि विरोधियों को आपने बार बार बाहर भेजा और एक्स्ट्रा पॉइंट लिए। आखिरी आंकड़ा जो आपको बता रहा हूं मैं, ऑल आउट आपके कितने हुए, आप खुद कितनी बार ऑल आउट हुए? पैंतीस बार, यानी कि इकतीस ऑल आउट दिए और पैंतीस लिए, यानी कि गड़बड़ हुई है। रैंक है आपका पांचवां। पुनेरी पलटन का रैंक है बारहवां, सबसे कम ऑल आउट हुई है पुनेरी पलटन। और पांचवें नंबर पे ऊपर से सातवें नंबर से नीचे से है Haryana Steelers, यानी कि मध्यम प्रदर्शन। आपने ऑल आउट कंसीड ज्यादा किए हैं और ऑल आउट कंसीड आप अधिकतर तब करते हैं जब आपके रेडर पॉइंट ना लेकर आ रहे हों, डू और डाई रेड में जब पॉइंट ना आ रहे हों, जाइए पॉइंट नहीं मिले रेडर आउट, फिर जाइए पॉइंट नहीं मिले रेडर आउट। अकेला डिफेंस या अकेली रेडिंग आपको आगे नहीं लेके जा सकती है। बाकी रेडर्स ने क्या किया उस पर भी गौर फरमा लेते हैं।
सबसे कामयाब आपके रेडर रहे हैं विनय तेवतिया, बेहतरीन सीजन रहा है विनय का। जब सारी नजरें सिद्धार्थ और चंद्रन रंजीत पे थी, विनय ने टीम को एक स्ट्राइक रेडर बन के दिखाया है। एक सौ तिरसठ, वन सिक्सटी थ्री उनके रेड पॉइंट हैं, सात के आसपास की एवरेज है, छह आपके सुपर टेन है। हालांकि सात की एवरेज आप एक स्ट्राइक रेडर के साथ एसोसिएट नहीं करते, पर विनय ने रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाई है। फाइनल में थोड़ा और बेहतर खेलते तो शायद टीम भी बेहतर करती। नंबर दो रेडर हैं टीम के शिवम पतारे, पहले कभी नहीं पधारे, 116 रेड पॉइंट लेकर गए हैं। फाइनल के सबसे कामयाब रेडर थे हरियाणा के लिए। पांच की एवरेज है, चार सुपर टेन है। पांच की एवरेज एक सेकंड या थर्ड रेडर के लिए बहुत उम्दा है। सिद्धार्थ देसाई चोट से परेशान थे, शुरू में कुछ एक हल्का सा फ्रैक्चर था, मैचेस खेले हैं सत्रह, बयासी रेड पॉइंट और तकरीबन पांच की एवरेज, चार सुपर टेन। सीजन के दूसरे हाफ में ज्यादा बेहतर खेले थे। चंद्रन रंजीत चोट के साथ आए, लेट खेले, कम खेले, चार मैच खेले, इकतीस पॉइंट लिए, एवरेज पौने आठ की, यानी जितना खेले अच्छा खेले, एक आपने सुपर टेन लगाया। ऑलराउंडर आशीष नरवाल अठारह मैचेस में उन्नीस रेड पॉइंट, एक के आसपास की एवरेज, सुपर टेन कोई है नहीं। ये रेडिंग का लेखा जोखा है। तो हरियाणा के इस पूरे प्रदर्शन से हमें क्या सीखने को मिलता है? नंबर एक, एक स्ट्राइक रेडर होना बड़ा जरूरी है। अगर स्ट्राइक रेडर नहीं है तो तीन चार रेडर मिलके बाईस तेईस पॉइंट लें। हरियाणा के रेडर्स ने तकरीबन उन्नीस बीस पॉइंट लिए हैं। दो तीन पॉइंट अगर आप एक्स्ट्रा लेते तो आपका रैंक आठवें से कुछ दूसरा तीसरा भी हो सकता था। सिद्धार्थ देसाई को जिस उम्मीदों के साथ और जिस बड़ी राशि के साथ लिया गया था, उनकी फिटनेस उसके उनके प्रदर्शन में आड़े आ गई। टीम पवन तक, पवन के पीछे भागी थी दो, दो करोड़ साठ लाख तक। अगर कहीं पवन आ जाते इस टीम के अंदर, जो हर मैच में दस बारह पॉइंट लाने की एवरेज कुव्वत रखते हैं, तो टीम का प्रदर्शन बेहतर हो सकता था। तो डिफेंस बेहतरीन होना जरूरी है, पर एक स्ट्राइक रेडर चाहिए या फिर तीन रेडर ऐसे चाहिए जो मिलके बाईस तेईस पॉइंट लाएं। आपके पास सेकंड और थर्ड रेडर के तौर पे विनय और शिवम थे, पर थोड़ा सा और पुश चाहिए था। सीख नंबर दो कि अगर आपका डिफेंस भी बेहतरीन है तो भी आप आगे तक जा सकते हैं। मोहित जयदीप, राहुल मोहित, इन चारों ने सम्मिलित तौर पे टीम को हौसला दिया, परिपक्वता दी ताकि टीम फाइनल में आए। तो अच्छा डिफेंस आपको आगे लेके जाता है, ये बात मनप्रीत ने फिर से साबित कर दी है। सीख नंबर तीन, जब डिफेंस ना चले तो फिर रेडर्स को स्टेप अप करना जरूरी है। फाइनल में डिफेंस ज्यादा नहीं चला, कितने तकरीबन उन्नीस फेल टैकल हुए और पांच या छह टोटल टैकल पॉइंट मिले, तो रेडर्स को वहां से पॉइंट लाने थे। प्रदीप नरवाल सीजन पांच का फाइनल कितने बाईस पॉइंट लिए थे, तेईस पॉइंट लिए थे। पवन सहरावत सीजन छह का फाइनल पहले हाफ में उनके चार पॉइंट थे, टोटल बाईस रेड पॉइंट वो ले गए थे।
उसी तरह से आप अर्जुन देशवाल को याद कर सकते हैं, आप नवीन कुमार को याद कर सकते हैं। तो तीसरी सीख ये है कि आपके पास बैकअप होना चाहिए। अगर एक मैच में डिफेंस नहीं चला तो पॉइंट लाने की जिम्मेदारी रेडर्स को उठानी चाहिए। और चौथी सीख ये मिलती है कि स्टार प्लेयर्स, सुपरस्टार प्लेयर्स अगर आपके पास ना भी हों तो भी आप आगे जा सकते हैं। अब सुपरस्टार प्लेयर आपको आगे लेके जाते हैं। अनूप कुमार तीन फाइनल खेले हैं, प्रदीप नरवाल तीन फाइनल जीते हैं, पवन ने फाइनल जिताया है, अर्जुन ने, नवीन ने, मनिंदर ने फाइनल जितवाए हैं। सुपरस्टार आपको आगे लेके जाते हैं। लेकिन अगर आपके पास सुपरस्टार नहीं है, अगर आप एक यूनिट की तरह खेलते हैं तो भी आगे जा सकते हैं। गुजरात सीजन पांच, सीजन छह, हरियाणा सीजन दस बिना किसी सो कॉल्ड सुपरस्टार के फाइनल में पहुंची है, तो ये तारीफ वाली बात है। और आखिरी सीख मुझे ये मिलती है, मैंने जो सीखा है, आप लोगों ने भी जरूर उस बात को देखा होगा कि मनप्रीत सिंह एक सुपरस्टार कोच हैं। तीन फाइनल खेलना आसान बात नहीं होती है, तो मनप्रीत के लिए हैशटैग रिस्पेक्ट है हम सबके मन में। बिना किसी बड़े खिलाड़ी के, बिना किसी सुपर डुपर या मेगा स्टार के, बिना किसी लेजेंड के वो दो टीम्स को तीन बार फाइनल में ले आए हैं। जीत नहीं मिली वो अलग बात है, लेकिन बारह टीमों की लीग में नंबर दो रहना बहुत बड़ी बात होती है। तो ये प्रभु लोग, मेरा एनालिसिस है Haryana Steelers का। जाते जाते छोटी सी बात आगे के सीजन के लिए करनी जरूरी है। सीजन ग्यारह में क्या हो सकती है टीम की फिलॉसफी? मनप्रीत टीम के साथ रहेंगे, मुझे पूरा विश्वास है, टीम मैनेजमेंट उनको जाने नहीं देगी। टीम का कोर भी मुझे यही लगता है कि रहने वाला है। मोहित जयदीप को आप नहीं रिलीज करेंगे, मोहित कलेर और राहुल सेठपाल को आप रिलीज नहीं करेंगे, विनय टीम में रहेंगे, शिवम टीम में रहेंगे। सिद्धार्थ शायद रिलीज हों क्योंकि उनकी ऑक्शन वैल्यू थी एक करोड़, पंद्रह परसेंट एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, एक करोड़ पंद्रह, उससे सस्ते हो सकता है आपको ऑक्शन में मिल जाएं या आप एफबीएम कार्ड उठा लें। पवन पे ये टीम पिछली बार गई थी दो करोड़ साठ लाख तक। मुझे लगता है कि वो नीति अभी भी रहेगी कि एक बड़ा स्ट्राइक रेडर अगर मिल जाए या एक और ऐसा रेडर मिल जाए जो विनय की भांति सात आठ पॉइंट लाता रहे तो टीम मजबूत से थोड़ी और बेहतर हो जाएगी, बेटर हो जाएगी, मजबूत प्रो मैक्स हो जाएगी। तो अगले सीजन के लिए मुझे यही लगता है कि कोर वही रहेगा, वही छह सात प्लेयर टीम के साथ रहेंगे। सिद्धार्थ और चंद्रन रंजीत फॉर्म और फिटनेस को देखते हुए शायद ऑक्शन पूल में जाएं और एक बड़ा रेडर आप लाने की कोशिश करें। आप कोशिश कीजिए, नीचे कमेंट्स में बताइए कि Haryana Steelers की इस सीजन की सबसे बड़ी खूबी आपको क्या लगी है, कहां देखते हैं आप Haryana Steelers को अगले सीजन में, मनप्रीत को और उनकी फिलॉसफी को आप कितना आंकते हैं। मैं आपसे मिलेंगा, मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में, बात करूंगा पिछले बार की चैंपियंस और इस बार की सेमीफाइनलिस्ट जयपुर पिंक पैंथर्स की। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार, जय हिंद।